Hello friends and dear students, today we will discuss the qualitative uh, test for carbonyl compounds. आप कह सकते हैं carbonyl compounds को हम एल्डिहाइड या कीटोन भी बोल सकते हैं और उनके जो टेस्ट हैं उनको हम लोग देखेंगे। तो बहुत सारे टेस्ट हैं जो कि परफॉर्म किए जाते हैं for the aldehyde and ketones, लेकिन जो इसमें से इंपॉर्टेंट टेस्ट हैं उनके प्रिंसिपल के साथ हम लोग यहाँ पर डिस्कस करेंगे ताकि आप उनके प्रिंसिपल को, उनके प्रोसीजर को और उनके रिएजेंट्स को कैसे बनाते हैं वो भी समझ सकें और बहुत ही आसान तरीके से हम लोग चाहें तो इसको एग्जाम में भी लिख सकते हैं और लैब में भी परफॉर्म कर सकते हैं। तो पूरा वीडियो देखिए और जान जाइए कि कौन कौन से इंपॉर्टेंट टेस्ट हैं जो कि हम लोग carbonyl compounds के लिए करते हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं carbonyl compounds. वो कंपाउंड्स होते हैं जहाँ पे C double bond O group यानी कार्बोनिल ग्रुप होता है और भी दो ही तरीके के हो सकते हैं, एक होता है एल्डिहाइड, एक होता है कीटोन। एल्डिहाइड में R C O H group होता है जबकि कीटोन में R C O R group होता है, यानी सी डबल बॉन्ड ओ के दोनों तरफ जो है आर ग्रुप लगे होते हैं और इसमें एक तरफ एच ग्रुप लगे होते हैं। तो इसके लिए सबसे पहला टेस्ट जो परफॉर्म करते हैं that is two four dinitrophenyl hydrazine test या हाइड्राजोन टेस्ट भी कई जगह आपको किताब में मिलेगा क्योंकि हाइड्राजोन बनता है यहाँ पर, इसलिए। तो ये two four dinitrophenyl hydrazine test बहुत ही आसान सा टेस्ट है जहाँ पे एल्डिहाइड या कीटोन यानी अननोन सैंपल अगर आपको दे दिया जाए और बताया जाए कि वहाँ पे कार्बोनिल कंपाउंड है या नहीं, तो आप ये टेस्ट करके बता सकते हैं। उसके लिए आप टू फोर डाइनाइट्रोफिनाइल हाइड्राजीन को लेना है और उसकी रिएक्शन करानी है एल्डिहाइड और कीटोन के साथ। वो आपको एक येलो ऑरेंज कलर का एक प्रेसिपिटेट देते हैं जो कि होता है टू फोर डाइनाइट्रोहाइड्राजोन का। अगर ये येलो ऑरेंज कलर का प्रेसिपिटेट आ रहा है इसका मतलब सैंपल में एल्डिहाइड है, नहीं आ रहा है इसका मतलब सैंपल में एल्डिहाइड नहीं है। तो अगर आप इसकी रिएक्शन की बात करें तो जो भी कार्बोनिल कंपाउंड होंगे वहाँ पे हमारा two four two four dinitrophenyl hydrazine, इस घबराइए मत, एक बेंजीन रिंग है जिसके दूसरे और चौथे पोजीशंस पे क्या लगे हुए हैं, आपके नाइट्रो ग्रुप लगे हुए हैं और हाइड्राजीन का मतलब होता है N N S two N S two group जो होता है उसी को हम कहते हैं हाइड्राजीन। तो एक एच यहाँ से किसने रिप्लेस कर लिया है इस डाइनाइट्रोफिनाइल ग्रुप में, ठीक है। तो यहाँ से क्या होगा कि ये ओ और ये एच, दो एच और ये ओ पानी निकाल देगा, ठीक है, पानी के रूप में बाहर निकल जाएगा यहाँ पर, और ये पूरा का पूरा ग्रुप जो है डबल बॉन्ड ओ बना करके नाइट्रोजन के साथ जुड़ जाएगा जो कि टू फोर डाइनाइट्रो हाइड्राजोन कहलाता है, जो कि ऑरेंज येलो कलर देता है। अब बात करें इसके रिएजेंट की, कैसे आप इसका रिएजेंट बनाएंगे। कभी कोई भी टेस्ट परफॉर्म करने के लिए रिएजेंट चाहिए होते हैं, तो ये जो रिएजेंट है उसको बनाने के लिए हमको one gram two four dinitrophenyl hydrazine, इसको हमको कितना लेना है, वन ग्राम लेना है। पाँच M L concentrated H two S O four में उसको घोल लेना है एंड then जो अभी आपका सोल्यूशन तैयार हुआ इस सोल्यूशन को धीरे धीरे हमको seven M L of water and twenty five M L of ethanol के मिक्सचर में, यानी आपको दो काम करना है, एक बीकर में सात एम एल पानी और पच्चीस एम एल इथेनॉल को लेकर के एक मिक्सचर तैयार करके अलग से रख लेना है। दूसरे बीकर में आपको एक one gram two four dinitrophenyl hydrazine लेना है, पाँच एम एल उसमें concentrated H two S O four मिलाकर मिक्स करना है एंड then solution one को सोल्यूशन टू में धीरे धीरे स्लोली स्लोली ऐड कर देना है और यही आपका क्या कहलाएगा, two four dinitrophenyl hydrazine reagent. आइए अब बात करते हैं प्रोसीजर की। तो बहुत ही आसान सा प्रोसीजर है, दो से तीन ड्रॉप सैंपल का सोल्यूशन ले लीजिए, उसमें दो एम एल इथेनॉल डालिए जो कि 95% हो, और दो एम एल रिएजेंट जो भी आपने बनाया है वो ले लीजिए। इन तीनों को एक साथ लेकर के 15 मिनट तक करीब सेक करिए। आपको ऑरेंज येलो प्रेसिपिटेट अगर मिलता है इसका मतलब कार्बोनिल ग्रुप प्रेजेंट है, अगर नहीं मिलता है इसका मतलब कार्बोनिल ग्रुप प्रेजेंट नहीं है। तो ये था टेस्ट कौन सा, two four dinitrophenyl hydrazine test. आइए अब बात करते हैं दूसरे टेस्ट की, जो कि कहलाता है एक कंफर्मेशनरी टेस्ट है या फिर एक डिस्टिंक्टिव टेस्ट है जो कि एल्डिहाइड को कीटोन से अलग कर सकता है। अब आपको पता चल गया कि कार्बोनिल ग्रुप है, आप पता करना चाहते हैं कि एल्डिहाइड है या कीटोन है, तो आप tollens test का परफॉर्म कर सकते हैं। tollens test जो है वो भी बहुत ही आसान सा एक टेस्ट है जो कि एल्डिहाइड तो देते हैं लेकिन ketones नहीं देते, क्योंकि ketones जो हैं वो हमारे सिल्वर कॉम्प्लेक्स के साथ जो है वो रिएक्शन नहीं कर पाते, लेकिन एल्डिहाइड जो है वो सिल्वर कॉम्प्लेक्स को रिड्यूस कर देती हैं और खुद ऑक्सीडाइज हो जाती हैं कार्बोक्सिलिक एसिड में। ठीक है, एल्डिहाइड कार्बोक्सिलिक एसिड में ऑक्सीडाइज हो जाएगा और जो एजी का कॉम्प्लेक्स है वो अम, जो अमोनिया के साथ उसने बना रखा है वो एजी मिरर के रूप में, जिसको मेटालिक सिल्वर भी बोलते हैं, यानी सॉलिड फॉर्म में, वो आपके जो टेस्ट ट्यूब है ना उस पर चिपक जाएगा और मिरर के रूप में आपको दिखाई देगा। ठीक है, सॉलिड फॉर्म में। तो ये भी एक बहुत ही आसान से रिएक्शन है जहां पर हमारा एल्डिहाइड ग्रुप, देखिए अभी हमने ऊपर कार्बोनिल कंपाउंड लिखे थे लेकिन यहाँ पे हमने एच लिख दिया यानी कि एल्डिहाइड है, और ये हमारा कॉम्प्लेक्स है जो कि एजी और अमोनिया यानी सिल्वर और अमोनिया, सिल्वर और अमोनियम नाइट्रेट को एक साथ लेने की वजह से बन रहा है, जहाँ पर सॉरी अमोनियम हाइड्रोक्साइड और सिल्वर नाइट्रेट को एक साथ लेने से बन रहा है। ठीक है, two A G N O three का होल ट्वाइस का ओ एच, ये जो ग्रुप बना हुआ है इसको क्या करेगा हमारा जो एल्डिहाइड है ये इसको रिड्यूस कर देगा in the form of solid mirror के रूप में। तो ये सॉलिड के फॉर्म में बनेगा और आपकी जो टेस्ट ट्यूब है उसकी दीवारों में क्या हो जाएगा, चिपक जाएगा और एक मिरर के तरीके से चमकदार एक मिरर जो है उसका फॉर्मेशन करेगा। अगर ये बन रहा है इसका मतलब कि एल्डिहाइड है, अगर ये नहीं बन रहा है इसका मतलब एल्डिहाइड नहीं है। जबकि जो आपका एल्डिहाइड है वो कार्बोक्सिलिक एसिड के फॉर्म में बदल जाएगा, लेकिन क्योंकि अमोनियम सॉल्ट्स वहाँ पे हैं इसीलिए ammonium salts of carboxylic acid के फॉर्म में ये कन्वर्ट हो जाएगा। आइए बात करते हैं इसके रिएजेंट की। टॉलेंट रिएजेंट कई बार पूछा जाता है एग्जैक्टली कि टॉलेंट रिएजेंट कैसे बनाते हैं, तो बहुत ध्यान से देखिए कि किस प्रकार से बनाते हैं हम लोग। बहुत ही सिंपल सा तरीका है। पहले एक आप बीकर ले लीजिए, उसमें five M L five percent silver nitrate का सोल्यूशन लीजिए, यानी कि ए जी एन ओ थ्री का सोल्यूशन कितना लेना है, five percent A G N O three का सोल्यूशन पाँच एम एल लेना है। उसमें तीन drop ten percent N A O H का सोल्यूशन मिलाइए। Ten percent N A O H कैसे बनेगा, आपको सबको पता है कि परसेंटेज सोल्यूशन बनाने के लिए जितने ग्राम आपका रिएजेंट है, जैसे कि टेन परसेंट एन ए ओ एच बनाना है तो टेन ग्राम एन ए ओ एच को लग हंड्रेड एम एल तक में डिजोल्व करना है पानी में और वो सोल्यूशन तैयार हो जाएगा। तो उसके तीन ड्रॉप लेने हैं और पाँच एम एल सिल्वर नाइट्रेट को लेना है फाइव परसेंट वाले को। उन दोनों को जब आप मिक्स करेंगे तो ब्राउन प्रेसिपिटेट फॉर्म होगा। ठीक है, अब आप ये जो ब्राउन प्रेसिपिटेट फॉर्म हुआ उसमें टेन परसेंट अमोनियम हाइड्रोक्साइड का सोल्यूशन लीजिए और तब तक मिलाते रहिए। इसका देखिए क्वांटिटी नहीं लिखी है, तब तक मिलाना है जब तक कि ये ब्राउन प्रेसिपिटेट डिजॉल्व होकर के एक क्लियर सोल्यूशन आपको ना दे दे। ठीक है, तो पहले एक ये सोल्यूशन तैयार करना है जहाँ पे पाँच परसेंट सिल्वर नाइट्रेट लेना है, तीन ड्रॉप टेन परसेंट एन लेना है, मिक्स करना है, ब्राउन प्रेसिपिटेट आएगा। उसके बाद 10% अमोनियम हाइड्रोक्साइड का सोल्यूशन उसमें डालना है और तब तक मिक्स करना है जब तक कि ये ब्राउन प्रेसिपिटेट खत्म ना हो जाए। तो ये बन गया हमारा रिएजेंट। नाउ आप प्रोसीजर फॉलो करते हैं, बहुत ही सिंपल सा प्रोसीजर। 2 से 3 ड्रॉप ऑफ सैंपल सोल्यूशन को लेना है, ठीक है, और उसमें अपना जो रिएजेंट अभी आपने बनाया है उसके टेस्ट ट्यूब में उसको डाल देना है और 10 मिनट के लिए उसको क्या करना है, शेक करना है। 10 मिनट बाद जो है अगर formation of silver mirror on the walls of test tube अगर आपको मिल रही है तो आप समझ जाइएगा कि एल्डिहाइड वहाँ पे प्रेजेंट है। अगर नहीं बन रहा है इसका मतलब एल्डिहाइड वहाँ पे प्रेजेंट नहीं है। तो ये हो गए दो टेस्ट। अब आइए तीसरा टेस्ट की बात करते हैं जिसको हम बोलते हैं Benedict test. ये भी एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टेस्ट है और ये टेस्ट हम लोग परफॉर्म करते हैं फॉर the carboxylic acid के लिए भी हम लोग कर सकते हैं, कार्बोहाइड्रेट्स के लिए भी हम लोग करते हैं और यहाँ पे भी कर सकते हैं। तो ये भी बिल्कुल सिमिलर है, tollens test जैसा ही है और ये भी एल्डिहाइड्स के द्वारा ही दिया जा सकता है। यानी अगर आप चाहें तो डिस्टेंस कर सकते हैं एल्डिहाइड्स और कीटोन में इस टेस्ट के द्वारा। और इसका जो प्रिंसिपल है वो भी टॉलेंस जैसा है, लेकिन यहाँ पर वहाँ पे हमने सिल्वर आयंस लिए थे, यहाँ पे हमको क्या लेना है, कॉपर आयन लेना है, ठीक है। तो यहाँ पे जो कॉपर सॉल्ट्स होते हैं एल्डिहाइड उनको रिड्यूस कर देता है किसमें, copper salt, copper one salt में, यानी कि सी यू प्लस में, सी यू टू प्लस से सी यू प्लस में रिड्यूस करता है हमारा एल्डिहाइड और खुद ऑक्सीडाइज हो जाता है किसमें, कार्बोक्सिलिक एसिड में, जैसे कि पिछले रिएक्शन में हो रहा था। और यहाँ पे जो रिड्यूस कॉपर सॉल्ट्स होते हैं वो क्यूप्रिक, क्यूप्रस ऑक्साइड बनाते हैं, जो कि ब्रिक रेड कलर का, यानी कि ईंट के जैसे लाल रंग का वो होता है, ठीक है। आइए देखते हैं रिएक्शन इसकी। एल्डिहाइड जो है वो जब इस कॉपर सिट्रेट कुछ नहीं है, घबराने की जरूरत नहीं है, this is citric acid, citric acid का कॉम्प्लेक्स है और किसके साथ, कॉपर के साथ। कॉपर और सिट्रिक एसिड का कॉम्प्लेक्स कहलाएगा कॉपर सिट्रेट कॉम्प्लेक्स, जो कि ब्लू कलर का होता है। यानी ये जो बेनेडिक्ट रिएजेंट होता है, अगर कोई पूछे कि किस कलर का होता है तो आप कहेंगे किस कलर का, ब्लू कलर का। इसमें सोडियम कार्बोनेट के प्रेजेंस में जब आप इसको करेंगे तो पानी बाहर निकलेगा और sodium salt of carboxylic acid बनेंगे और क्या बनेगा, रेड कलर का प्रेसिपिटेट आएगा, किसका, क्यूप्रस ऑक्साइड का, ठीक है। क्यूप्रस ऑक्साइड बनेगा जो कि रेड कलर का प्रेसिपिटेट बनेगा। अगर रेड प्रेसिपिटेट आ रहा है इसका मतलब एल्डिहाइड है, अगर नहीं आ रहा है इसका मतलब एल्डिहाइड नहीं है। अब बात करते हैं बेनेडिक्ट रिएजेंट की। तो बेनेडिक्ट रिएजेंट को हमको बनाना बहुत आसान है। 1 ग्राम एनहाइड्रस सोडियम कार्बोनेट को लेना है, उसमें 1.3 ग्राम ऑफ सोडियम सिट्रेट लेना है। इन दोनों को अच्छे से मिक्स करने के बाद zero point zero point one three, sorry, zero point one seven three gram of copper sulphate pentahydrate को लेना है और सबको मिक्स करके आपका क्या बन जाएगा, ये क्यूब का कॉपर सिट्रेट कॉम्प्लेक्स ब्लू कलर का, या फिर आप कह सकते हैं बेनेडिक्ट रिएजेंट जो है वो बन जाएगा। कैसे बनेगा, 1 ग्राम एनहाइड्रस सोडियम कार्बोनेट को लेना है, 1.73 ग्राम सोडियम सिट्रेट लेना है और 0.173 ग्राम ऑफ कॉपर सल्फेट को लेना है और सबको मिक्स कर देना है। क्या बन जाएगा, बेनेडिक्ट रिएजेंट। आइए प्रोसीजर लेते हैं, फिर से आसान सा प्रोसीजर है। 2 से 3 ड्रॉप सैंपल सोल्यूशन को लेना है, 2 एम एल जो बेनेडिक्ट रिएजेंट अभी आपने बनाया उसको लेना है, उन दोनों को लेकर के हीट करना है ऑन बॉइलिंग वाटर बाथ के ऊपर उसको हीट करना है करीब 15 मिनट के लिए।
Formation of brick red precipitate मिलता है अगर लाल रंग का, गाढ़े लाल रंग का या ईंट जैसे लाल रंग का प्रेसिपिटेट अगर आपको मिलता है तो समझ जाएगा एल्डिहाइड है। नहीं मिलता है, पॉजिटिव नहीं, पॉजिटिव टेस्ट आता है मतलब एल्डिहाइड है, निगेटिव आता है मतलब एल्डिहाइड प्रेजेंट वहाँ पर नहीं है। नेक्स्ट वन इज बहुत ही इंपॉर्टेंट टेस्ट एक और आ गया जो कि chromic acid test जिसको बोलते हैं, और इसको हम लोग ब्रॉडवेल वेलमॉन्ट टेस्ट भी बोल सकते हैं क्योंकि इन लोगों ने इसको खोजा था। इसका जो प्रिंसिपल है वो भी बहुत ही आसान सा प्रिंसिपल है, बिल्कुल टॉलेंस और बेनेडिक्ट जैसा ही। यहाँ पर क्रोमिक एसिड ऑक्सीडाइज करती है एल्डिहाइड को कार्बोक्सिलिक एसिड में। हर जगह एल्डिहाइड कार्बोक्सिलिक एसिड में ही ऑक्सीडाइज हो रहा है, बस क्या क्या कर रहे हैं हम लोग, रिएजेंट्स चेंज कर दे रहे हैं। ketones यहाँ पे ये टेस्ट फिर से नहीं देगा क्योंकि ketones हमारा जो है वो chromic एसिड के साथ रिएक्ट नहीं करता है। यहाँ पर जो क्रोमियम आयन है वो क्या होंगे, टू प्लस से थ्री प्लस में बदल जाएंगे, यानी कि पहले उनका कलर ऑरेंज कलर का होता है और वो बाद में ब्लू ब्लू ग्रीन कलर में क्या हो जाते हैं, बदल जाते हैं, और आपको आपका टेस्ट जो है वो मिल जाएगा। अब हम लोग अगर इस टेस्ट की बात करें तो इसके प्रिंसिपल में जो हमारा एल्डिहाइड है वो अटैक करेगा chromic एसिड के ऊपर जो कि ऑरेंज कलर का होता है, और एच टू एस ओ फोर की प्रेजेंस में वो कार्बोक्सिलिक एसिड में कन्वर्ट हो जाएगा और आपको देगा क्यूप्रस सॉरी क्या नाम है, क्रोमियम सल्फेट। क्रोमियम सल्फेट जो आपको मिलेगा that is blue green colour का होता है, और ये जो कॉम्प्लेक्स ब्लू ग्रीन कलर का है अगर ये आ रहा है तो आप समझ जाएगा कि chromic acid test आपका पॉजिटिव है, यानी कि वहाँ पर आपका एल्डिहाइड जो है वो प्रेजेंट है। नेक्स्ट अगर इसके रिएजेंट की बात करें तो सिंपल सा रिएजेंट आप बना सकते हो with the help of chromium trioxide को dilute H two S O four में आपको क्या करना है, डिजॉल्व करना है, और क्रोमिक एसिड का जो रिएजेंट है वो आपके पास क्या हो जाएगा, बन जाएगा। कैसे बनेगा, क्रोमियम ट्राईऑक्साइड को dilute H two S O four के साथ क्या कर देना है, मिक्स कर देना है। अब आइए प्रोसीजर की बात करते हैं। यहाँ पर आप चाहें तो सॉलिड टेन एम जी आपका जो प्रोडक्ट है वो ले सकते हैं, जो सैंपल है, या टू ड्रॉप्स ऑफ सैंपल ले सकते हैं इनका सैंपल बनाने के बाद, और उसमें वन एम एल एसीटोन मिलाना है, ठीक है, और एक टेस्ट ट्यूब में लेना है। एक टेस्ट ट्यूब में वन एम एल एसीटोन में दो ड्रॉप्स ऑफ सैंपल या टेन एम जी ऑफ सैंपल लेकर के उसको क्या कर लेना है, मिक्स कर लेना है। देन फिर एक, एक एम एल जो है, जो भी आपने क्रोमियम सॉरी chromic एसिड जो अभी रिएजेंट बनाया है उसको एक एम एल यहाँ पे ले लेना है, डिजॉल्व करना है। अगर ब्लू ग्रीन कलर बन रहा है इसका मतलब कि वहाँ पर एल्डिहाइड प्रेजेंट है, अगर नहीं बन रहा मतलब एल्डिहाइड प्रेजेंट नहीं है। आइए अब आखिरी टेस्ट की बात करते हैं जो कि एक बहुत ही important test, again is it is a very important test test known as iodoform test. Iodoform test जो है वो मिथाइल कीटोन ग्रुप के लिए प्रेजेंट किया जाता है। वैसे तो जनरली ये जो ketones हो जहाँ पे C S three group present हो, यानी कि मिथाइल कीटोन ग्रुप ही iodoform test देते हैं, लेकिन एल्डिहाइड ये टेस्ट नहीं देते। लेकिन एक एल्डिहाइड जैसे कि एसिटल्डिहाइड जो सबसे छोटा एल्डिहाइड होता है वो ये टेस्ट दे सकता है because it is also resembles with the methyl ketone group. So अगर इस टेस्ट की बात करें तो यहाँ पर सिर्फ methyl ketone, not other ketone, सारे ketones नहीं देते, सिर्फ मिथाइल ketones ये टेस्ट देते हैं।
यहाँ पर क्या होता है, मिथाइल कीटोन का ऑक्सीडेशन होता है। अभी तक एल्डिहाइड का ऑक्सीडेशन हो रहा था, अब इस बार किसका होगा, मिथाइल कीटोन का ऑक्सीडेशन होगा into the carboxylic acid. Same वैसे ही कार्बोक्सिलिक एसिड बनेगा, लेकिन जो रिएजेंट होगा वो कौन होगा, आयोडीन होगा। तो iodine in sodium, sorry aqueous sodium hydroxide, aqueous यानी पानी में घुला हुआ सोडियम हाइड्रोक्साइड आपको लेना है, आयोडीन का एक सोल्यूशन तैयार करना है और उसमें अगर आप मिथाइल कीटोन डालोगे तो वो कार्बोक्सिलिक एसिड में कन्वर्ट हो जाएगा और यहाँ से जो मिथाइल ग्रुप है ये आयोडीन के साथ जा करके सी एच आई थ्री बनाएगा, that is known as iodoform, जो कि एक सॉलिड येलो प्रेसिपिटेट के रूप में आपको क्या होगा, प्राप्त होगा। अगर मिथाइल कीटोन की बात करें तो इट इज़ आर सी, कोई भी आर ग्रुप लगाओ लेकिन एक तरफ क्या लगा होना चाहिए, मिथाइल ग्रुप लगा होना चाहिए। आयोडीन लेना है और एन ए ओ एच लेना है, इन सब की प्रेजेंस में जब रिएक्शन कराएंगे तो थ्री एन आई बन के निकल जाएगा। बाकी जो है आपको क्या मिलेगा, कार्बोक्सिलिक एसिड मिलेगा, प्लस क्या मिलेगा, यहाँ से जो सी एच थ्री है वो आयोडीन लेकर के अब क्या बनाएगा, C H I three that is iodoform, जो कि येलो सॉलिड या येलो प्रेसिपिटेट के रूप में प्राप्त होता है। और अगर ये बन रहा है इसका मतलब वहाँ पर हमारा मिथाइल कीटोन ग्रुप है। अब इसका प्रोसीजर देखते हैं जो कि बहुत ही आसान सा प्रोसीजर है। फिर से एक बार इसके प्रोसीजर में फोर ड्रॉप्स या फिफ्टी एम जी ऑफ सैंपल को दो एम एल ऑफ वाटर में डिजोल्व कर लीजिए। अगर आपका सैंपल आपके पास सॉलिड में है तो उसको टू एम एल वाटर में आप क्या कर लीजिए, फिफ्टी एम जी को डिजोल्व कर लीजिए, या चार ड्रॉप्स जो लिक्विड आपका सैंपल है उसको ले लीजिए, उसमें two M L of two three three molar N A O H solution बनाइए और उसको दो एम एल जो है ले लीजिए इसके साथ। अब धीरे धीरे इसमें तीन एम एल आयोडीन का सोल्यूशन जो है उसको ऐड कीजिए। अब आप कहेंगे कि इसमें हमने रिएजेंट नहीं बताया, रिएजेंट यहाँ पे सिंपल आयोडीन का सोल्यूशन है इसलिए कोई प्रॉब्लम ही नहीं है। तो उस, अ, तीन एम एल आयोडीन सोल्यूशन को धीरे धीरे इसमें ऐड करिए और उसके बाद जो आपकी टेस्ट ट्यूब है उसके ऊपर स्टॉपर लगाइए यानी ढक्कन लगाइए और उसको शेक कीजिए, तेज़ी से शेक कीजिए विगरसली, ठीक है। ब्राउन कलर ऑफ रिएजेंट जो ये, अ, आयोडीन और एन ए ओ एच का सोल्यूशन होता है ये ब्राउन कलर का होता है। ये ब्राउन कलर का जो रिएजेंट है ये डिसअपियर होने लगेगा धीरे धीरे जब आप उसको शेक करेंगे और येलो कलर का प्रेसिपिटेट आपको बनता हुआ दिखाई देगा, यानी आयोडोफॉर्म जो है वो बनेगा जब रिएक्शन कंप्लीट हो जाएगी। अगर आयोडो आयोडोफॉर्म बनता है और येलो कलर आता है इसका मतलब मिथाइल कीटोन प्रेजेंट है, अगर नहीं बनता है इसका मतलब मिथाइल कीटोन वहाँ पर प्रेजेंट नहीं है, ठीक है। अगर आपका सैंपल जो है वो इनसॉल्युबल है पानी में तो आप उसको दो, दो M L of one two di methoxy ethane के अंदर ये एज अ सॉल्वेंट यूज़ कर सकते हैं, one two di methoxy ethane as a solvent use कर सकते हैं अगर आपका सैंपल पानी में इनसॉल्युबल हो रहा है तो, ठीक है। तो these are the basic and important test for the quantitative test for the carbonyl compounds. और ये जो carbonyl compounds के टेस्ट थे ये बहुत ही इंपॉर्टेंट टेस्ट हैं, सारे के सारे अलग अलग से पूछा जा सकता है। एग्जाम में बेनेडिक्ट के नाम से पूछा जा सकता है अलग क्वेश्चन, टॉलेंस रिएजेंट्स के नाम से पूछा जा सकता है, या tollens test के नाम से पूछा जा सकता है एक नंबर दो नंबर में, या two four di nitrophenyl hydrazine test के नाम से पूछा जा सकता है, iodoform test भी कई बार पूछा गया है। तो ये सारे टेस्ट इंपॉर्टेंट टेस्ट थे जो मैंने आपको बताए। और अगर पूछा जाता है qualitative test for carbonyl compounds, aldehyde और ketones के लिए, तो आप सिंपल इनमें से जो भी आपको याद हो, पाँच के पाँचों आप याद करके लिख सकते हैं, बहुत ही कठिन नहीं है। चाहे तो आप रिएक्शन प्रिंसिपल ना लिखे के सीधे रिएजेंट एंड प्रोसीजर के ऊपर भी जा सकते हैं, जैसा आपके पास एग्जाम में समय हो। तो ये था qualitative test for carbonyl compounds. अगर इससे कोई रिलेटेड क्वेश्चन हो तो कमेंट बॉक्स में पूछिएगा। वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.